तो हेलो गाइस, कैसा आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं Indian bikes driving 3D। तो गाइस अभी मैं अपने घर से बाहर निकल चुका हूँ और यहाँ पे एक मैडम खड़ी हुई है। हाय मैडम, कैसी हो? ठीक तो हो ना? हाँ, छाया में रहना, धूप हो रही है बाहर वैसे भी बहुत ही ज़्यादा, वैसे बारिश भी पड़ रही है बाहर तो, लेकिन अभी यहाँ पे तो धूप हो रही है। तो चलो अब मैं जाता हूँ, मुझे काम है, तो कोई गाड़ी वाड़ी पकड़नी पड़ेगी गाइस मुझे। अरे रुक जा, देख पीछे तेरे कौन भाग रहा है, तेरा ध्यान किधर है, गंजा इधर है। तो गाइस यार आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा खास होने वाला है, मैंने बताया नहीं था आप सभी को, लेकिन अब बता देता हूँ। आज अपनी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त फाइट होने वाली है सिक्योरिटी वालों से, तो इसलिए आने दो सिक्योरिटी वाले को और उसके बाद उनसे फाइट करेंगे। एक तरह से वो पुलिस है, ठीक है, और वो कैसे आते हैं यह भी मुझे पता है, ठीक है, तो उनको बुलाएंगे। जब तक मैं किसी बंदे पे फायर नहीं करूंगा तब तक पुलिस नहीं आती है, तो इसलिए पहले उनको बुलाएंगे। और आज की जो फाइट है वो मैं जीत के रहूँगा गाइस, ठीक है। तो जल्दी से मैंने अपनी गन निकाल ली है जिसका स्कोप काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है भाई। हाँ तो ये आ, सही है, स्कोप तो सही है। इधर की साइड में और कोई नहीं है क्या यार? वो ऑफिस जाने वाले भाई साहब भी तो रहते हैं। नहीं यार वो तो नहीं है। ओ तेरी यार गाइस, स्कोप काफ़ी ज़बरदस्त है, मतलब दूर से ही निशाना लग गया यार, बहुत ही बढ़िया। हम भी चलाना सीख गए, हम भी प्रो बन गए, मतलब अब गन चलाना आ गई गाइस मुझे। अब ध्यान रखता हूँ यार, वो सिक्योरिटी वाले किधर से भी आ सकते हैं। ये आ गया, ओ भाई साहब ऊपर ही चढ़ा दे तू तो, कार आ जा मेरे ऊपर चढ़ा ले। मैं पहले से गाइस जगह देख लिया हूँ, मुझे पता है कि यहाँ पे इनकी कार मुश्किल से आएगी, आ तो सकती है लेकिन थोड़ी मुश्किल आएगी, कार उड़ के आ सकती है और किसी तरह से नहीं आएगी। अब देख लो ये पूरी स्पीड में आ रहे हैं कार लेकर, ताकि ये ऊपर चढ़ जाए और मुझे किसी भी तरह से ये रोक पाए। चल भाई, ये थोड़ा पास का मामला था, मैं भी उड़ सकता था लेकिन मैं नहीं उड़ा, वैसे मेरे कोई पंख नहीं है। आ, इसको भी उड़ा दिया भाई साहब, उड़ा दिए गाइस मुझे। वही बात हो गई है, तो मौका चूक गया मैं और बस पीछे से आ गया, बैंड बजा दी उसने मेरी। चलो कोई बात नहीं, ये फाइट यहीं से स्टार्ट होगी गाइस। तो यार मैं वापस आ चुका हूँ गाइस, चलो आ जाओ, देखते हैं तुम्हें। यार पिछली बार तो उड़ा दिए थे यार ये मुझे, इस बार पूरा ध्यान रखना पड़ेगा। देखो पीछे से आया था उस टाइम पर भी ये ऐसे, इस बार आओ देखो पीछे से भी मेरा पूरा ध्यान है यार। वैसे हर बार मैं यही कहता हूँ कि इस बार मैं मतलब ये जीत के जाऊँगा फाइट, लेकिन हर बार मैं हार जाता हूँ यार। लेकिन आज तो मैं कम से कम जीत के जाऊँ यार, मैं ये सोच रहा हूँ अब। तो मैंने आरपीजी चला दी है बट कार वाला बच गया है। ओके फिर से चलाता हूँ, इस बार तो उड़ा दी मैंने कार, काफ़ी दूर थी वैसे तो, लेकिन फिर भी। ये रही एक और, हाँ तुम यहाँ पे नहीं आ सकते ना। वैसे यार वो पीछे वाला आया था, वो कैसे आया था? मेरी गलती थी, मैं नीचे उतर गया, फाइट करने में ही रह गया मैं बस। चलो और देखता हूँ, ये आ गया। देखो ऊपर चढ़ाने की ट्राई कर रहा था वो, भाई साहब चढ़ भी गई थी उसकी कार। और ये देखो ये पीछे से आ गया, ये लो टायर आके टकरा गया गाइस, गंजे से टायर टकरा गया। ये देखो, ओ भाई साहब मैं बच गया गाइस, क्या खाक बचा मैं यार। चलो यार पीछे से रखते हैं, लेकिन कुछ समझ में नहीं आता यार, ये घूमता इतनी स्लो है और ऊपर रहता हूँ मैं यार। मतलब मैंने जो प्लान बनाया था ना उसी के हिसाब से चलते हैं, मैं ऊपर ही रहता हूँ और यहाँ से ही इनको रोकता हूँ। ठीक है, ये फोड़ दी मैंने कार। और, और बोलो और कौन सी थी? एक ये रही। चलो थोड़ी दूर से चलाऊंगा मैं आरपीजी ताकि मैं खुद भी सेफ रहूँ। और कोई बचा है देखे बताओ। आ, ये अभी जैसे जल चुकी होगी ना फिर उसके बाद गायब हो जाएगी। आ, ये आ रही देखो एक और, उड़ाओ इसको भी। चलो ये भी गई। और कोई बची? हाँ वहाँ पे है गाइस, वो देखो पास में से एक वाइट कलर की कार भी आ रही है, लेकिन उससे मुझे मतलब नहीं है, वो अलग है। आप लोग सोच रहे होंगे कि वो भी मतलब इनकी कार है, लेकिन इनकी नहीं है वो कार। चलो तो पूरी तरह से क्लियर कर दिया गाइस। आज की फाइट में वैसे जीत गया हूँ यार, हैं मज़ा आया यार फाइट करने में। वैसे ये बहुत ही दिमाग लगाते हैं यार, मतलब कहाँ कहाँ से कारें निकाल के लाते हैं और ऊपर पूरा कार को चढ़ाने की ट्राई करते हैं पूरी। लेकिन अभी तक भी इनकी बात ख़त्म नहीं हुई, फिर से कार आ रही है यार। ओके इसको उड़ा दिए यार, हर तरफ ध्यान रखना पड़ेगा, ये कभी भी और किधर से भी आ सकते हैं। अरे यार ये देखो गाइस, गलत जगह आरपीजी चला दी। चलो अब ठीक है, आ जाओ, मैं बिल्कुल तैयार हूँ आज। पहले तो यही आएगा, इसको रोकते हैं। चलो रोक दिए, और उसकी तो फंसी हुई है कार, हाँ उसको भी उड़ा दिए। और बोलो और कोई बाकी है? चलो इसको उड़ा दिए, ये आगे थी कार और वो पीछे वाले को भी उड़ा दिए। अब कोई नहीं है आसपास। अच्छा एक बची हुई है अभी भी। एक बात मैंने देखी गाइस, ये हर तरफ से आते हैं, हर तरफ से। अगर इनको लगता है ना कि भाई बंदा संभालने में नहीं आएगा तो फिर उसके बाद ये एक तरफ से नहीं हर तरफ से हमला कर देते हैं। चलो भाई, अरे यार यहाँ पे फिर से आरपीजी चलानी पड़ेगी एक और बार। ये क्या है, पट पट करता रहेगा नहीं तो। थोड़ा सा पीछे हट जाता हूँ गाइस, नहीं तो आरपीजी चलाऊंगा ना मैं खुद ही उड़ जाऊंगा। ओके तो इस कार को भी उड़ा दिया मैंने, और एक और आई। ओ तेरी, ये तो यार गाइस ऊपर से निकाल लिया, ये हैवी ड्राइवर है यार गाइस।
चलो, अरे यार एक को उड़ाता हूँ, इतनी देर में पीछे से दूसरी फिर से आ जाती है कार यार। एक मिनट, इसका भी करते हैं इंतजाम। ले भाई, ले भाई, चलो अब हुआ साफ कुछ। हाँ अब कुछ ही नहीं है यार, अब कुछ ही नहीं है, अब कोई नहीं है आसपास, कोई नहीं है टक्कर में। हाँ वहाँ पे है दो टक्कर में, दो और है। आ, चलो उड़ा दी उनको एक साथ ही, एक ही आरपीजी से दोनों कार उड़ा दी मैंने। अब तो इसको भी उड़ा दूंगा मैं, इस रोड पे कोई गाड़ी नहीं चलेगी। अब थोड़ा दिमाग को शांति मिली गाइस, क्योंकि अब कोई भी कार आसपास नहीं है। एक मिनट इधर की साइड में आता हूँ गाइस मैं, मुझे लग रहा है कि इन कारों के पीछे कोई और कार तो छुपी हुई नहीं है। नहीं यार, इनके पीछे और कार नहीं है, सारे की सारी मैंने उड़ा दी है। अब सब कुछ मैंने ठीक कर दिया है, लेकिन मुझे पता है कि अभी थोड़ी देर में फिर से आएंगे ये लोग। ये आ गए। वैसे सब कुछ ठीक मैं नहीं करूँगा गाइस, वो सब कुछ ठीक करने तो ये लोग आए थे। मैंने गलती की थी, मैंने फायर किया, इसी वजह से ये लोग रोकने आए थे मुझे, लेकिन मैं कहाँ मानने वाला हूँ। चलो उड़ा दिया इस कार को भी। अरे यार तुम लोग इतने पास आ चुके थे, मुझे पता ही नहीं था। वैसा कलर अच्छा करा रखा है यार कार के। यार इनकी कार किस हिसाब से चल रही है, मतलब एक के पीछे एक। आरपीजी चलने में भी तो थोड़ा टाइम लगता है ना गाइस, वो भी बात है। चलो इसको भी उड़ा दिया और तुम भी आओ। रुक गई यार गाइस कार, नहीं तो अभी तो मेरा कचुम्बर बन जाता यार। ये देखो कितनी स्पीड से लेकर गया कार। मौका चाहिए होता है इन्हें, बस मौका। अरे भाई तू करना क्या चाह रहा है तू, मतलब मेरे ऊपर कार चढ़ाना चाह रहा है। रुक एक मिनट, तुझे ऐसे चैन नहीं मिलेगा। वो देखो वहाँ पे भी कुछ टेस्टिंग चल रही है कार चढ़ाने की। लो भाई उसे भी उड़ा दी। और अब मुझे पीछे की साइड में एक कार दिखाई दे रही है गाइस। चलो तो गाइस उसको भी देखते हैं। अभी तक फ़िलहाल यार ये लोग आएंगे, ये नहीं रुकेंगे। पहले इधर का क्लियर करता हूँ फिर उधर जाऊँगा मैं, ठीक है। अभी तो देखो ये एक और कार आ गई। हाँ यही है वो जो मतलब दूर घूम रहा है ना, वो यही वाला है। चलो ये थोड़ी मैंने पास चला दी आरपीजी, लेकिन मैं बच गया यार। ठीक है, तो अभी इधर का सब कुछ साफ़ है। और ये एक भाई साहब अभी तक रुकने का नाम नहीं ले रहे। इसको पता चल चुका है कि अभी अकेला रह गया है, इसलिए ये मुझसे बचने की ट्राई कर रहा है।
कार देख लो, एक जगह बिल्कुल भी नहीं रुकेगी इसकी, जब तक मतलब कहीं पर अटकेगी नहीं ना तब तक रोकेगा नहीं ये अब। तो दोस्तों वहाँ से थोड़ा मतलब दूर का मामला था, इसलिए मैं अब इधर की साइड में आ चुका हूँ और मैंने उस कार को भी उड़ा दिया है। तो फाइनली ये फाइट जो है वो मैं जीत गया हूँ। और बस आज के लिए इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। इस वीडियो पे 300 लाइक का एम लगा रहा हूँ मैं, तो 300 लाइक आप सभी को करनी है। मैं नहीं जानता कैसे करनी है, बस 300 लाइक हो जानी चाहिए यार गाइस। और जितने भी हमारे भाई लोग हैं जिन्होंने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से यार सब्सक्राइब कर लीजिए। आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए बाय।